नमस्कार दुशको बंधन समाचार में मैं हूँ आपके साथ रिच्छावर्मा खबर चिलाब इश्णौर से है जहां से हम आपको दिखाता है हमारे संबादाता रिच्छावर्मा की खास रिपोर्ट कोरोना काल का लोगडाउन हर किसी को याद होगा कोविट का समय किसी के लिए आपदा से कम नहीं रहा तो कहीं आपदा को भी कुछ लोगों ने अफसर में बदल दिया ऐसी ही एक कहानी है बिस्नौर के रिचुराज सिंग की जिन्होंने कोरोना काल में घर में रहकर खेती किसानी करने की ठान ली आज की समय में घर बैठे सालाना तस लाग रुपे तक कमा रहे हैं आपको बता दें रिचुराज ने बताया कि कोरोना काल में लोगडाउन लगा तो बड़े शहरों में चारों और दर का माहोल था उनका कहना है कि जब अपने गाउ उम्री पहुचा तो एक अलगी शान्ती का एसास हुआ अपने घर में तीन महीने कब घुजर गए इसका पता ही नहीं चला एक दिन उनके पिता ने उनसे कहा कि मैं अपने गाउ में ड्रेगन फ्रूट की खेती करना चाहता हूँ तो उन्होंने ठान लिया कि मुझे अपने आगे का जीवन और भविश्य खेती में ही तलाशना है और औरगेनिक खेती करके खेती के शेतर में करांती लानी है उन्होंने बताया साल 2020 में ड्रेगन फ्रूट की खेती की शिरुवात केवल तीन बीगा जमीन से की अब साल 2024 में रितुरा सिंग 3 बीगा जमीन से बढ़कर 6 बीगा जमीन पर ड्रेगन फ्रूट की खेती कर रहे हैं उन्होंने बताया कि ड्रेगन फ्रूट की प्लान्टेशन सितंबर 2020 में की थी जून 2021 में हमारे खेत की फसल तयार हुई साल 2021 में 3 बीगा जमीन से केवल 4 कुंटल ड्रेगर फ्रूट ही उगे जिसका प्रेटी किलो का रेट 200 रुपे है उन्होंने 2021 में केवल 80,000 रुपे का प्रॉफिट कमाया 2022 में ड्रेगर फ्रूट की फसल दोगनी हो गई यानि कि 3 बीगा में 8 कुंटल 220 रुपे प्रेटी किलो के हिसाब से 1,76,000 का मुनाफ़ा रितुराज को हुआ साल 2023 में 4 बीगा जमीन में 15-20 कुंटल ड्रेगर फ्रूट की फसल उत्पन हुई जिसमें रितुराज को 4,5-5,000 का मुनाफ़ा हुआ वही साल 2024 में रितुराज ने 40-50 कुंटल की फसल उगाई जिसमें उन्हें 10,000,000 की कमाई हुई उन्होंने बताया कि अगर आप ड्रेगर फ्रूट की खेती करना चाहते हैं तो मुनाफ़ा कमाने के लिए कुछ साल का इंतजार करना होता है हम अपने फाराम पर ड्रेप इरिगेशन, स्प्रिंकलर और ट्रेन गन का इस्तिमाल करते हैं ड्रेप इरिगेशन से एक तो पानी की बचत काफी जादा होती है कि वह उतना ही पानी पेड में संचित होता है जितनी उसको जरूरत है ताकि नमी बनी रहे उन्होंने बताया कि ड्रेगन फ्रूट की बुआई के लिए परवरी से अक्टूबर तक का महिना बैस्ट होता है इसकी खेटी के लिए 25 से 30 डिगरी का टैंपरेचर अनुकूल माना जाता है साथी रितुला सिंही बताया कि हमने अपना लोकल मार्केट तयार किया हुआ है पूरी फसल लोकल मार्केट में ही बिख जाती है बचा हुआ माल बुड़गाओं के एक खरदार को पेस सिया जाता है और इसी के साथ जुड़ रहे बंधन समाचार के साथ